सो, जय हिंद दोस्तों, मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका defence adda247 पर। और अगर आप CAPF 2022 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। CAPF का जो नोटिफिकेशन है आने वाली 20 अप्रैल को आ जाएगा और इसका जो एग्ज़ाम है वो आपका 7 अगस्त को शेड्यूल है। तो अगर आप देखा जाए तो आपके इस, आपके पास इस एग्ज़ाम के लिए 120 दिन से भी कम का टाइम बचा है। ये जो एग्ज़ाम है CAPF का, इसके थ्रू आप इंडिया की जो पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF, इसमें आप असिस्टेंट कमांडेंट के लिए पोस्ट के लिए अपीयर होते हैं और इसको मेल और फीमेल भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको एज 25 इयर्स तक की मिलती है, साथ ही साथ कैटेगरी वाइज आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलता है। साथ साथ इसमें एसएसबी नहीं होता है। इसमें एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद आपका फिजिकल, मेडिकल, देन इंटरव्यू का प्रोसेस होता है। तो ये पूरा इसका क्या होता है, एक आपका सिलेक्शन का क्राइटेरिया होता है। लेकिन अगर मैं बात करूं इसके एग्ज़ाम की, तो इसका एग्ज़ाम एक बहुत ही अच्छे स्तर का होता है। वो एक तो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन इस एग्ज़ाम को लेती ही है। दूसरी चीज़ क्या है कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का जो सबसे टफेस्ट एग्ज़ाम माना जाता है वो इंडियन सिविल सर्विस का माना जाता है, जो आपका आईएएस का एग्ज़ाम है। उसके इक्विवेलेंट ही आप CAPF के एग्ज़ाम को मानिए, क्योंकि इसमें इसी तरीके का क्वेश्चन का पैटर्न या कंसेप्चुअल नॉलेज पूछी जाती है। आज जो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा वो 2021 में, यानी जो आपका लास्ट ईयर 8 ऑफ अगस्त को एग्ज़ाम हुआ था, उसमें जो CAPF का क्वेश्चंस आए थे History के, कैसे आए थे, कौन सी जगह से आपको पढ़ना चाहिए। अगर आप सेल्फ स्टडी और अपने आप में बिलीफ रखते हैं तो आप इस एग्ज़ाम को अपने बलबूते पे कैसे क्लियर कर सकते हैं, ये मैं आज आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। तो सभी का वेलकम है। नारायण प्रसाद, आ, इसमें इंटरव्यू वैसा होता है आपका यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन लेता है, एसएसबी का प्रोसेस इसमें नहीं होता है। तो चलिए हम इसकी क्वेश्चंस करते हैं। इसमें 125 क्वेश्चंस आते हैं जिनका मार्क होता है 250, और इसमें से आपके 25 क्वेश्चंस अगर आप साइड रख दें तो वो आपका 25 क्वेश्चंस आपका रीजनिंग और मैथमेटिक्स पे बेस्ड होता है। बाकी जो आपका क्वेश्चन होता है वो आपका प्योर जीके पे होता है और कोर कंसेप्ट होता है। तो आज मैं आपके सामने History के क्वेश्चंस को डिस्कस करने जा रहा हूँ। <clears throat> ओके, हाँ हिमांशु, उसके बारे में हम बात करेंगे। पहले अभी हम जिस चीज़ को डिस्कस करना है पहले हम उस पर डिस्कस करेंगे, और डेफिनेटली एप्लीकेशन पर पेपर सेकंड के लिए भी आपको कोई ना कोई हम स्पेशल असिस्टेंस या गाइडेंस देंगे, क्योंकि पेपर सेकंड भी इसका एक अपने आप में ही एक लव, अलग लेवल का, अलग स्तर का पेपर होता है। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, चोलिस्तान। <clears throat> सबसे पहला मतलब History का क्वेश्चन था CAPF। अब ये क्वेश्चन पूछा कहाँ से गया है, ठीक है, क्योंकि हम जब नॉर्मली, मैं भी जब CDS या CAPF के स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ तो इसका जिक्र नहीं आता। चोलिस्तान पंजाब में एक डेजर्ट एरिया है और ये question union public service commission ने कहाँ से पिकअप करा? ये क्वेश्चन पिकअप करा आपकी ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी से। तो नंबर वन, आप जिन लोगों को क्या ध्यान रखनी है, इस क्वेश्चन का आंसर तो आपका आ, हो जाएगा 1800, ठीक है, क्वेश्चन का आंसर तो 1800 हो जाएगा, लेकिन मैं आपको यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ वो क्या है कि आपको ना दो चीज़ करनी है, एक तो क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी, इसको आप परचेज़ कर सकते हैं। परचेज़ ना करें तो कोई बात नहीं, आपको ये एनसीईआरटी की बुक्स तो आपको ऑनलाइन भी पीडीएफ के फॉर्मेट में आपको अवेलेबल है, और इनको ना लाइन बाय वाइज लाइन पढ़िए, क्योंकि मैंने ये देखा है कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन अगर आपसे क्वेश्चन पुटअप करेगा तो वह लाइन बाय वाइज भी आपसे पूछा जा सकता है, तो इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो खैर इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, क्योंकि हम एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चलेंगे और ये आपके ट्वेल्थ की एंड ऑफ सिविलाइजेशन की भाई इंडस वैली सिविलाइजेशन का एंड कैसे हुआ। ओके संतोष कुमार, यस बताओ। अब ये आपका जो क्वेश्चन है कि माध्यमा, माध्यमिका कारिका या माध्यमा का स्कूल, अब ये जो क्वेश्चन है अगेन एनसीईआरटी का है, लेकिन ये आपका एनसीईआरटी की सिक्स्थ क्लास का क्वेश्चन है, क्योंकि एनसीईआरटी की सिक्स्थ क्लास में हम क्या पढ़ते हैं, थिंकर्स को पढ़ते हैं, और इसमें आपका थिंकर्स में आपका कौन आता है, इसमें थिंकर्स में आपका आते हैं बुद्धिज्म के थिंकर्स। तो नागा अर्जुन, नागा अर्जुन जो है आपका एक बुद्धिस्ट ग्रंथ इन्होंने लिखा था जिसको माध्यमिका कारिका बोला जाता है, और इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर ए। तो ध्यान रखिएगा, आप कोई मार्केट से बुक परचेज करना चाहें तो कर सकते हैं, मैं आपको नाम बता सकता हूँ, पूनम दलाल दहिया है आपकी एशियंट और मेडिवल History की अच्छी बुक है, आ, एस चांद की आती है, राजीव अहीर की एक बुक आती है मॉडर्न History की, तो ऐसे आप कर सकते हैं। लेकिन फॉरमोस्ट आप उन बुक्स पर तो ज़रूर जाइएगा, लेकिन उससे पहले आप जो एनसीईआरटी है उनको ज़रूर डाउनलोड करके एक बार स्टडी ज़रूर करेगा, क्योंकि वो आपके लिए एक कॉर्नर स्टोर, जिसे हम कॉर्नर स्टोन, जिसे हम नींव का पत्थर बोलते हैं या बेसिस बोलते हैं, वो डेवलप करेगी। एनसीईआरटी को मैं इसलिए एम्फेसिस कर रहा हूँ, नंबर वन, उसकी जो लैंग्वेज होती है वो बहुत ही सिंपल होती है, ठीक है, और जो यूनियन पब्लिक सर्विस क्वेश्चन पूछता है वो एनसीईआरटी के लाइंस में से ही उठा के, एक एग्जांपल तो आप दे चुके, आप नेक्स्ट भी आपका इसी तरीके का एग्जांपल है। ओके, फिर अब आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है कि which of the following is not correctly matched. Okay, इसमें से कौन सा सही सुमिलित नहीं है? सोमदेव, अश्वघोषा, बिल्हना, कालिदास। अगेन ये आपका जो हमारा एशियंट History का पार्ट है उसमें अलग-अलग रूलर के समय अलग-अलग आपके लिटरेचर के बारे में हम पढ़ते हैं, अलग-अलग स्कॉलर के बारे में पढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन दिखने में तो बहुत ही टफ क्वेश्चन लग रहा है, लेकिन एक्चुअली में बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, क्योंकि जब हम गुप्ता एज के बारे में पढ़ते हैं तो गुप्ता एज में चंद्रगुप्त सेकंड विक्रमादित्य के बारे में पढ़ते हैं। जब चंद्रगुप्त सेकंड विक्रमादित्य आता है तो उसमें हम शेक्सपियर ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ते हैं। शेक्सपियर ऑफ इंडिया जिसको बोला जाता है कालिदास, और कालिदास ने आपका वसुदत्ता ये बुक नहीं लिखी है, उन्होंने अभिज्ञान शाकुंतलम, मालविका अग्निमित्रम, देवी चंद्रगुप्तम ये बुकों का वो ऑथर रहे हैं, वसुदत्त के वो ऑथर नहीं रहे हैं। तो एक्चुअली हमारा इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नारायण प्रसाद, आपने बिल्कुल ये क्वेश्चन का आंसर सही दिया है। अब अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ये आर्ट एंड कल्चर से बेस्ड क्वेश्चन है। अब ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा हाई लेवल का क्वेश्चन है। ये आपको एनसीईआरटी में इसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो कैसे मिलेगी, डिस्क्रीट मिलेगी। ओके, लेकिन इसमें आपको जैसे एनसीईआरटी में आपको मिलेगा भूमि स्पर्श मुद्रा, ये भगवान की बुद्ध की मुद्राओं पर बेस्ड क्वेश्चन है। और जब हमारे इंडिया पर कनिष्क का रूल होता था, कनिष्क जिसने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कराई थी, तो उसके समय में दो आर्ट फॉर्म आपकी डेवलप हुई थी, एक तो गांधार आर्ट और मथुरा आर्ट। तो अब ये गांधार आर्ट और मथुरा आर्ट का डिफरेंस नहीं पूछा, इसमें पूछा गया है कि मथुरा आर्ट में उनकी कौन सी मुद्रा होती है। तो मथुरा आर्ट में जो उनकी मुद्रा है वो कौन सी है, अभय मुद्रा है। ठीक है, भगवान बुद्ध की कौन सी है, अभय मुद्रा है। अब ये आपको मैं दिखा देता हूँ अभय मुद्रा, एनसीईआरटी का ही ये मैंने आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, एनसीईआरटी में ही जो लिखा हुआ है वो चीज़। तो ये मथुरा आर्ट है, ये इनके इस प्रकार जो होता है ये इनकी क्या होती है, अभय मुद्रा इसे बोलते हैं, और मथुरा कला में इसे शामिल किया गया। सिंपल, आप एनसीईआरटी के बुक से ही ये क्वेश्चन सारे पूछे गए हैं, सारा उसी से ही सिलेबस है। तो आपने आपको ना आप डिस्ट्रैक्ट मत करिएगा, एनसीईआरटी को प्रॉपर फॉलो करिएगा। वो कैसे पढ़नी है, क्योंकि आज मैं आपको History और पॉलिटी दो इसमें आपको जो हमारा लाइव बैचेस में आपको मैं पढ़ाऊंगा। तो अभी आज History करा रहा हूँ, कल पॉलिटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, परसों से यानी आपका थर्सडे से हम शुरू करेंगे पूरा टॉपिक वाइज और पूरा कंसेप्ट वाइज आपको समझाऊंगा, पढ़ाऊंगा। लेकिन आप लोगों को अपनी रेगुलर अटेंडेंस रखनी है और प्रॉपर नोट्स बनाने हैं। ये एग्ज़ाम आप एक महीना 60 दिन में नहीं कर सकते हो, क्योंकि अगर आज आप देखो तो History के पूरे 19 क्वेश्चंस हैं 125 में। इसी तरीके से पॉलिटी, ज्योग्राफी, साइंस, इन सभी के वेटेज होता है। जनरल नॉलेज या जनरल स्टडीज़ ऐसा सिलेबस है जिसको आप चाह कर भी पूरा कंप्लीट कभी नहीं कर पाओगे, लेकिन इसमें कुछ सब्जेक्ट आप पूरी तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। According to me physics, sorry polity, geography, history ऐसे सब्जेक्ट हैं जिन्हें आप अच्छे से कंप्लीट कर सकते हो, और इवन साइंस भी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पर आप जब पीडीएफ डाउनलोड करोगे तो आपके लिए मैं एक, अ, काफ़ी अच्छा कलेक्शन लाया हूँ जिसमें भगवान बुद्ध की मुद्राओं के बारे में बताया गया था, ताकि नेक्स्ट टाइम, क्योंकि, अ, मैंने इसमें कल देखा, इसमें जो क्वेश्चन है 2021 में वो एनडीए के पेपर में आए हैं, ठीक है। तो इसका मतलब union union public service commission अपने क्वेश्चंस को रिपीट भी करता है, तो एक ये इन्फॉर्मेशन हमें मिलती है। अब यहाँ पर देखो, जैसे भूमि स्पर्श मुद्रा, ये आपका जब भगवान बुद्ध ध्यान में बैठे थे और उन्हें संबोधि प्राप्त हुई थी। फिर ये वाली जो मुद्रा आप देख रहे हो, ये जब धर्म चक्र मुद्रा जो इन्होंने फर्स्ट सरमन दिया था, ओके, फर्स्ट सरमन दिया था। फिर इसी तरीके से देखिए, ये इस तरीके से जो हैंड जेस्चर है, ये आपका क्या है, अभय मुद्रा। अभय मुद्रा कि मुझे किसी से डर नहीं लगता, I am not fear of anyone. Okay, next question आपका ये पाटलिपुत्र से रिलेटेड है। अब ये भी क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी में है, लेकिन इसको क्वेश्चन को ना थोड़ा सा ना ट्विस्ट करके पूछा गया है। देखो, पाटलिपुत्र की जो फाउंडेशन है गंगा नदी और सोन नदी के कॉन्फ्लुएंस पर आपका उदयन ने करी थी। उदयन कौन था? आपका हर्यक वंश का एक रूलर था, जिस हर्यक डायनेस्टी को पितृहंता डायनेस्टी के नाम से भी हम जानते हैं। I hope आप सभी लोगों को जो मैं बता रहा हूँ, जो मैं आपको समझा रहा हूँ, वो आप कनेक्ट कर पा रहे होंगे। तो ज़रा कमेंट में जल्दी से आंसर दीजिएगा, ठीक है, मतलब कि आप कनेक्ट कर पा रहे हैं। मैं आपको एक एनालाइजर दे रहा हूँ, एक आपको प्रीव्यू दे रहा हूँ कि अगर आप CAPF के एग्जामिनेशन में जा रहे हैं तो आपको कौन सी स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करनी चाहिए और कौन सी बुक। और ध्यान रखें, इस एग्ज़ाम को का आप बिल्कुल मेहनत करके अच्छे से निकाल सकते हैं, सेल्फ बिलीफ रखिएगा, अपने बलबूते पे भी निकाल सकते हैं, do not worry about it. अब ये क्वेश्चन क्या है, उदयन ने आपका पाटलिपुत्र सिटी की फाउंडेशन करी। अब ये जो पाटलिपुत्र है ये था तो कुम्हर के इधर, ठीक है। फिर 1895 में एक ब्रिटिशर था, उसने पाटलिपुत्र के पास एक बुलंदी बाग पड़ता है, ओके, <clears throat> पटना स्टेशन से 5 किलोमीटर ईस्ट में पड़ता है, वहाँ पर उसने एक, आ, पैलेस यानी एक महल का एविडेंस उसको मिला था। तो खैर उस पर ये बेस ये क्वेश्चन है, तो उस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. आप सभी देख लो, आप लोग अपने आप में प्रिपरेशन कर रहे हो और काफ़ी अच्छे स्टूडेंट हो, जैसे नारायण प्रसाद, नसीब रॉय और आपका रजत कुमार भट्ट, लेकिन अभी तक किसी ने राइट आंसर नहीं दिया और हम ये फिफ्थ क्वेश्चन कर रहे हैं। है सिंपल क्वेश्चन, लेकिन एक भी क्वेश्चन का आप राइट आंसर नहीं दे रहे हो। और जब आपका मेरिट में नाम नहीं आता तब आप सोचते हैं कि आखिर मेरा मेरिट में नाम क्यों नहीं आया, क्योंकि आप गलत एम्यूनेशन को गलत जगह फायर कर रहे होते हो। आपको राइट एम्यूनेशन को राइट जगह फायर करना। अब क्लोज क्वार्टर कॉम्बैक्ट में आपको ए के फोर्टी सेवन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, वहाँ पर आपको क्या किसकी रिक्वायरमेंट होती है? M P five machine gun की, एस एम जी की ज़रूरत होती है। और जब आप लॉन्ग रेंज फायरिंग करते हैं तो वहाँ पे आपको ए के फोर्टी सेवन की रिक्वायरमेंट होती है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। खैर इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल ही गलत होगा, क्योंकि मगध की दो कैपिटल थी, एक तो थी बुलंद, एक तो थी आपकी राजगीर और दूसरी थी कोमर। तो ये आपकी दोनों ही मैच नहीं कर रही है, ए ऑप्शन नहीं होगा। सॉल्यूशन अमित कुमार नहीं। यहाँ पे पाटलिपुत्र के कंसेप्ट में, कॉन्टेक्स्ट में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, पाटलिपुत्र के कॉन्टेक्स्ट में क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। <clears throat> पुराणों में सातवाहन की पहचान निम्नलिखित में से किसके विशेषण में होती है? अब सातवाहन, सातवाहन के बारे में मैं बताऊं, सातवाहन जो थे आ, इनकी इन्हीं में से ही मराठाओं का भी हमें क्या कहते हैं एग्जिस्टेंस मिलता है कि मराठा जो कल्चर, मराठा जो रेस है वो सातवाहन से ही आपका डेवलप हुई है। सातवाहन जो थे इन्होंने अजंता एलोरा की केव्स बनाई हैं। सातवाहन की जो ऑफिशियल लैंग्वेज होती थी वो संस्कृत होती थी और सातवाहन की कैपिटल क्या होती थी? अमरावती। अब आपको जब इतनी इन्फॉर्मेशन होगी तो डेफिनेटली आप इसका आंसर दे दोगे कि सातवाहन का आंसर क्या होगा आपका? आंध्र से होगा। क्या होगा? आंध्र से। इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा। हम्म, इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। आप लोग सर्च करिएगा सातवाहन के कैपिटल आपकी क्या मिलेगी, सातवाहन की कैपिटल आपकी अमरावती मिलेगी। अब आप में से काफ़ी लोग ये सेशन छोड़ के जा रहे हो क्योंकि राइट आंसर नहीं आ रहा, तो मैं यहाँ आपको खुश करने के लिए नहीं आया हूँ, यहाँ मैं आपको बताने आया हूँ कि if you want to be a assistant commandant in the central paramilitary forces तो ये काफ़ी टफ एग्जाम है, आपको राइट अप्रोच करनी पड़ेगी, अपने आप में बिलीफ रखना पड़ेगा और hard work plus smart work आपको करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन इजी है क्योंकि ये आपका सेवरल बुक्स में भी दे रखा है, इवन लूसेंट में भी इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो ये बहुत जनरल सी चीज़ है, आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं, ये इजी क्वेश्चन है। तो मैं वेट कर रहा हूँ आप में से कोई आंसर दे। सुशांत कृष्ण, नसीब रॉय, Nasheeb Roy, Sushant Krishna, okay, solution, Amit Kumar, Rajat Kumar Bhatt, जो भी स्टूडेंट देख रहा है जरा इस क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करे कि कुतुब मीनार, देखो कुतुब मीनार का जो कंस्ट्रक्शन है वो दिल्ली सल्तनत का जो फर्स्ट सुल्तान था, यानी पहला सुल्तान था जिसका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसने शुरू करा था। अब कुतुबुद्दीन ऐबक की डेथ हो गई थी, इल्तुतमिश ने इसको पूरा कराया था। फिर क्या होता है 1351 के बाद एक लाइटनिंग स्ट्राइक होती है, ओके, ये क्या होती है, लाइटनिंग स्ट्राइक होती है। रवि राठौड़, यही एटीट्यूड होना चाहिए डूड। तो एक लाइटनिंग स्ट्राइक होती है और कुतुब मीनार की जो बिल्डिंग है वो क्या हो जाती है, टूट जाती है। तो फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक ने उसका, उसको रिपेयर भी कराया था और इसकी एक एक्स्ट्रा क्या क्या फ्लोर भी डेवलप कराया था, ठीक है। और दूसरी चीज़ ध्यान रखिएगा, हम्म, दूसरी चीज़ ध्यान रखिएगा, फिरोज शाह तुगलक ने काफ़ी सारी चीज़ करी थी। फर्स्ट टाइम ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था। आपका इसके समय में सबसे ज़्यादा नेटवर्क था कैनाल का। फिर इसने अशोक के जो पिलर मेरठ और टोपरा से दिल्ली में इस्टेब्लिश करवाए थे। सेकंड चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए कि जो फिरोज शाह तुगलक है इसने कई सारी सिटीज़ भी बनाई थी, जैसे फिरोज़पुर जहाँ पे हमारे प्रधानमंत्री जी का कॉन्वॉय रुक गया था फार्मर प्रोटेस्ट के कारण। मिर्ज़ापुर आपने देखी होगी, उसमें शुक्ला जी का इलाका जो बोलते हैं आपका जौनपुर, उसकी फाउंडेशन भारत में उत्तर प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है फिरोज़ाबाद, चूड़ियों और कांच के आइटम के लिए फेमस है। फिर हरियाणा में फतेहाबाद और हिसार, इन सब शहर की फाउंडेशन आपकी ने किसने करी थी, आपकी फिरोज शाह तुगलक ने। दिल्ली में फिरोज शाह कोटला, ठीक है, ये गांव पड़ता है, महल भी है आपका, यहाँ पर क्रिकेट स्टेडियम में, उसकी भी फाउंडेशन किसने करी थी, फिरोज शाह तुगलक ने करी थी। तो ऐसे भी आपसे रिलेटेड ये क्वेश्चंस को पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है दक्कन सल्तनत। अब ये क्वेश्चन दिखने में बहुत खतरनाक है, लेकिन आपने अगर मॉडर्न History को अच्छे से पढ़ा हो तो इस क्वेश्चन का आंसर दे दोगे। मॉडर्न History के बेसिस पे आप मेडिवल History का आंसर देंगे। ये मैंने खुद इसको जूम करा। इस क्वेश्चन का आंसर जरा देखो, देखो निज़ाम शाही जो थी ना, इनकी जो कैपिटल थी वो अहमदनगर थी, ठीक है, अहमदनगर। ये आपका दक्कन सल्तनत या साउथ दिल्ली सल, साउथ इंडिया सल्तनत पीरियड पर ये क्वेश्चन है। बीजापुर जो है ना, ये तो आपका यूसुफ आदिल शाह से रिलेटेड है, क्योंकि बीजापुर से ही तो पोर्टुगीज ने आपका गोवा को कैप्चर करा था। बीजापुर से ही तो पोर्टुगीज ने आपको गोवा को कैप्चर किया था। अब देख लो, आप लोगों में से कोई भी अभी तक राइट आंसर नहीं दे पाया है। अभी ये मैं एट क्वेश्चन कराया हूँ और अभी तक आप लोगों में से केवल ये फिरोज शाह तुगलक वाला आंसर आप लोगों ने शायद सही दिया होगा, बाकी अभी तक आप लोगों ने आंसर नहीं दिया। तो ध्यान रखिएगा, एशियंट History और मेडिवल History से अच्छा कंसेप्चुअल और क्वेश्चन पूछा गया है जो नॉर्मली आप कंपटीशन के बुक्स में नहीं देखने को मिलता। तो इसके लिए आपको सेल्फ नोट्स प्रिपेयर करने पड़ेंगे और उसके लिए सबसे बढ़िया बुक है आपकी एनसीईआरटी, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी। इनको ज़रूर क्या कर लीजिएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा, परचेज करना चाहे तो परचेज कर लीजिएगा। ओके, फिर अब CAPF ऐसा एग्जामिनेशन है यूपीएससी के सिविल सर्विस के एग्जामिनेशन के बाद जिसमें आपका स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस पूछते हैं। ओके, अब जैसे यहाँ पर आपको स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं, बिल्कुल, तो सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर करेगा। I know अभी ना नोटिफिकेशन नहीं आया, 20 अप्रैल को इसका नोटिफिकेशन आएगा। 20 अप्रैल के बाद स्टूडेंट्स ज़रूर इंक्लाइंड होंगे CAPF की प्रिपरेशन के लिए, लेकिन आप में से जो अभी से इसकी प्रिपरेशन को स्टार्ट करना चाहते हैं तो it is the right time, क्योंकि आज आपका क्या है, ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल है और सेवन्थ ऑफ अगस्त को आपका एग्ज़ाम है। तो अगर आपके पास देखा जाए तो you are already 5 days आपके जा चुके हैं, तो आपके पास ओनली 115 डेज है, 115 दिन। 115 दिन में आपको History, ज्योग्राफी, पॉलिटी और साइंस, और अभी से ही करंट अफेयर्स को पढ़ना डेली बेसिस पे आप शुरू करें तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। खैर, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Under the Akbar system Zabti was established in large area of Punjab to Awadh. बिल्कुल, क्योंकि पंजाब में आपका Indus valley plain, Indus river plains पड़ते हैं, अवध में आपका गैंगेटिक प्लेन्स पड़ते हैं, तो यहाँ पर जब्ती सिस्टम लगाया गया था। फिर यहाँ पर बात हो रही है सेवनटीन सेंचुरी। एक्चुअली जब 1658 आया था, सेवनटीन सेंचुरी तो सही बोलेंगे 1658 को, और उसमें औरंगजेब ने ये कनकूट सिस्टम, कनकूट सिस्टम जो होता था ना, ये आपका एक अजम्पशन या एवरेज बेस था, तो इस कनकूट सिस्टम को ना रियल जो प्रोडक्शन है उस पर बेस कर दिया था। तो इस वजह से जब्ती system lost much ground to the कनकूट system, ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है, बल्कि इसका उल्टा था कनकूट सिस्टम। कन का मतलब आपका क्या होता है, ग्रेन होता है। कनकूट सिस्टम की एग्जिस्टेंस खत्म हो गई थी। तो खैर यहाँ पर आपका सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगा और आपका ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा, ओनली वन। राहुल सिंह भारद्वाज, अब आपने बिल्कुल सही आंसर दिया है। अब ये क्वेश्चन मैं टाइप कर रहा था तो थोड़ा टाइम लग गया, तो इस वजह से अब मैं सीधा आपको डायरेक्ट जो लास्ट ईयर असिस्टेंट कमांडेंट के क्वेश्चन आए हैं उसका सीधा आपको स्क्रीनशॉट आपको दिखाई दे रहा है। I hope आप लोगों को ये क्लियर दिखाई दे रहा हो।
ओके, आप लोगों को शायद ये क्लियर एकदम फर्स्ट क्लास दिख रहा हो। कल हम पॉलिटी के क्वेश्चंस करेंगे और पॉलिटी के जो क्वेश्चंस हैं मैंने देखे हैं वो historical development of Indian constitution से भी पूछे गए हैं, ठीक है। तो I think आप लोगों को कोई इशू नहीं हो रहा होगा। अब इसमें जैसे है कि अकबर ने 1560 में आगरा फोर्ट को कंस्ट्रक्ट किया था, 1570 में डिसाइड करा था to build new capital at, at Fatehpur. Akbar also commissioned white marble tomb in Sheikh Chishti Dargah और in 1585 Akbar decided to shift the capital Agra. तो देखो यहाँ पर एक चीज़ को ध्यान में रखिएगा, अकबर की जो सेकंड कैपिटल थी वो आपकी क्या थी, फतेहपुर सीकरी थी। और यहाँ पर अगर आप देखें तो ये तीनों ही स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट हैं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर 1 2 3। तो यहाँ पे अकबर के बारे में, अकबर के कंस्ट्रक्शन जो जो अकबर ने कराई थी उसके बारे में हमें सारी इन्फॉर्मेशन होना ज़रूरी है। फिर ये आपका लैंड रेवेन्यू सिस्टम है और ये हम पढ़ते भी हैं। और permanent settlement act, Ryotwari, Mahalwari system, इनमें से पूछा गया कि कौन से पेयर करेक्टली मैच्ड हैं। तो देखो सबसे पहले 1793 में आपका परमानेंट सेटलमेंट एक्ट आया था, फिर रैयतवाड़ी सिस्टम आपका 1820 में आया था, और फिर आपका 1821 में मैकेंजी, आपका होल्ट मैकेंजी, ये आपके क्या आता है, महलवाड़ी सिस्टम। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। ये तीन लैंड रेवेन्यू पॉलिसी थी जिसमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी काफ़ी हाई टैक्सेस क्या चार्ज करती थी, काफ़ी हाई टैक्सेस चार्ज करती थी। होल्ट मैकेंजी ध्यान रखिएगा, सबसे पहले होल्ट मैकेंजी ने शुरू करा था 1833 में जाके महलवाड़ी सेटलमेंट को आपका मार्टिन बर्ड्स ने इम्प्लीमेंट पूरे भारत में करवाया था। ओके, 1 2 नहीं है, आप इसे चेक कर लेना, महलवाड़ी सेटलमेंट आपको होल्ट मैकेंजी ही नाम आपको आएगा। बिल्कुल राहुल सिंह भारद्वाज, आप बिल्कुल सही कह रहे हो। नेक्स्ट, अब ये आपका जो क्वेश्चन है ये राइज ऑफ न्यू स्टेट से हम पढ़ते हैं, क्योंकि जब मुगल एम्पायर वीक होने लगा after the death of Aurangzeb, तो काफ़ी सारी जो स्टेट्स थी वो एग्जिस्टेंस में आई, जैसे बंगाल, अवध, हैदराबाद, मैसूर, पंजाब, ओके, ये ऐसी स्टेट क्या आई, एग्जिस्टेंस में आई। तो उसमें ये पूछा गया है कि निज़ामुल मुल्क असफ जहाँ, इसने अपने आप को 1723 में हैदराबाद को एक इंडिपेंडेंट स्टेट डिक्लेयर करा था और इसने अपने आप को असफ जहाँ कहा था। निज़ामुल मुल्क तो उसको टाइटल मुगल एम्परर ने दिया था और इसका जो रियल नेम था वो था किलिच खां। इसका जो रियल नेम था वो क्या था, किलिच खां। ये आपको बता, पढ़ाते हुए हम बताते भी हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये है, अब ये सोशलिज्म बेस्ड है और इस बार सीडीएस में भी सोशलिज्म पर बेस्ड क्वेश्चन आया था, तो ध्यान रखिएगा आपसे मॉडर्न History में इवेंट बेस्ड तो पूछा जा सकता है, लेकिन आपसे ऐसे स्टेटमेंट बेस भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ध्यान रखिएगा, मॉडर्न History को भी आपको कोर कंसेप्ट के साथ आपको पढ़ना पड़ेगा। राजीव अहीर की स्पेक्ट्रम या बिपिन चंद्रा की आप बुक ज़रूर रखिएगा, वो आपको बहुत बेनिफिशियल होगी इस तरीके के क्वेश्चन करने का। The growth of socialist socialist tendency in the national movement led by the foundation of Congress Socialist Party, okay, जो कि बिल्कुल सही बात है। जेपी नारायण एक समाजवादी नेता थे। In 1936 Nehru urged Congress to accept socialism as its goal and bring itself to the peasantry and working. तो ध्यान हो अगर आप लोगों का, तो 1935 में जो कांग्रेस का सेशन हुआ था वो फैजपुर में हुआ था, एक विलेज में हुआ था, गांव में हुआ था। तो इस बेसिस पे अगर आप देखें तो ये दोनों ही करेक्ट हैं। ओके, ऑप्शन नंबर सी भी करेक्ट है, ऑप्शन नंबर मतलब स्टेटमेंट नंबर वन और स्टेटमेंट नंबर टू दोनों ही आपकी क्या है, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये है, अब इस क्वेश्चन का आंसर दो। ओके, पढ़िए इस क्वेश्चन को और आंसर दीजिए। टोटल 19 क्वेश्चन आए हैं आपके CAPF में History के सेक्शन से, जिसमें मेजॉरिटी जो है आपकी एशियंट History और आपका मेडिवल History से है। मॉडर्न History से आपके क्वेश्चन आए हैं, लेकिन वो आपका इंडियन नेशनल मूवमेंट से बेस क्वेश्चन नहीं आया। तो हम इस एग्जाम में जैसे CDS में तो हम डिपेंड करते हैं कि भाई इंडियन नेशनल मूवमेंट को पढ़ लो, लेकिन इसमें हमें हर एक टॉपिक को पढ़ना पड़ेगा। हर एक जो History का टॉपिक है, चाहे वो एशियंट History का हो, मेडिवल History का हो या आपका मॉडर्न History का हो, तो उसको हमें पूरा कोर कंसेप्ट के साथ पढ़ना पड़ेगा। तो जो हिल स्टेशन है उसको जो बिल्ड किया गया था वो सोल्जर्स जो इंजर्ड हो गए हैं वो रिकवर हो सकें वहाँ की प्योर एयर में या प्योर एनवायरनमेंट में, इसी वजह से आपका हिल स्टेशन को डेवलप किया गया था। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी। ये स्टेटमेंट आपको कंफ्यूज करने के लिए दी गई है। अगर हिल स्टेशन को विंटर कैपिटल बनाया जाता तो विंटर में तो कलकत्ता या दिल्ली अच्छा टेम्परेचर रहता तो वहाँ पे, अगर यहाँ पर समर कैपिटल होता तो मेरे को समझ आता। वो डलहौजी ने आपको शिमला को समर कैपिटल बनाया था, लेकिन यहाँ पर तो हिल स्टेशंस की बात हो रही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। देखा कितना सिंपल सादा क्वेश्चन, लेकिन टेस्ट में भयंकर है, टेस्ट में भयंकर है। तो अब आप यहाँ पर मैं आज जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा रहा हूँ उसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि आपको बताना कि CAPF का एग्ज़ाम CDS NDA के एग्ज़ाम से बिल्कुल ही डिफरेंट होता है। क्वेश्चन वाइज भी, क्वेश्चन के लेवल, उनका जो कंसेप्ट वाइज भी, उनसे बहुत टोटली डिफरेंट होता है। इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। भाई विंटर कैपिटल नहीं, अगर यहाँ पे समर कैपिटल होता तो आंसर ए होता, ठीक है। तो अभी आज आप देख लो, हाँ हम्म, आज आप देख लो कि आप में से कितने लोगों ने इसका आंसर सही दिए हैं, जितने भी मैंने क्वेश्चन कराए हैं। जय हिंद परेश। ओके, आप लोगों में से कितने लोगों ने सही आंसर दिए हैं, तो आप खुद ही समझिएगा ये कैसे है। अब थर्सडे से अगर आपको अभी भी कोई दिक्कत हो रही है तो बिल्कुल परेशान मत होइएगा, थर्सडे से मैं पूरी टॉपिक वाइज इसकी क्लास करवाऊंगा। आ, बिल्कुल एकदम स्टार्टिंग से, जैसे History को पढ़ेंगे, History के बाद History में हम पहले तीन चार चैप्टर को करेंगे, फिर हम उसके बाद पॉलिटी को पढ़ेंगे, तो ऐसे पढ़ेंगे। लेकिन उसके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको रेगुलर रहना पड़ेगा, जिसमें मैं एमसीक्यू यानी क्वेश्चंस वगैरह तो बिल्कुल भी नहीं कराऊंगा, लेकिन उस चीज़ को आपको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अब धर्म सभा, ये धर्म सभा ये आपका सोशो रिलीजियस मूवमेंट हम पढ़ते हैं मॉडर्न History का पार्ट, ठीक है। हम्म हम्म बिल्कुल रजत कुमार भट्ट, आप बिल्कुल सही कह रहे हो। आ, सोशो सोशो रिलीजियस मूवमेंट, उस पर बेस एक क्वेश्चन है। कृष्ण मोहन बनर्जी, केशव चंद्र सेन, राधाकांत देव, अक्षय कुमार दत्ता, इस पर बेस ये क्वेश्चन पूछा गया है। और आपसे पूछा गया है कि इसकी फाउंडेशन, तो देखो 1830 में हुई थी इसकी फाउंडेशन कलकत्ता में, और राधाकांत देव ने करी थी। टोटल 19 क्वेश्चन आए थे आपका, जैसे बदन सिंह, राजा राम जाट, यानी आपसे ये क्वेश्चन जो पूछा गया है रिवोल्ट और मूवमेंट से बेस्ड क्वेश्चन है आपका। पबना रिवोल्ट, पैका रिवोल्ट, जाट, संथाल विद्रोह, आपका कूका विद्रोह, उस पर बेस ये क्वेश्चन है। तो उसमें से आपसे रूरल, अच्छा अब ये सारे क्वेश्चंस आप नहीं कर पाओगे क्योंकि ये अब तो ऐसा कुछ भी कहाँ से उठा के पूछ ले, लेकिन कहाँ कहाँ करें। लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं ना, जैसे क्वेश्चन आप देख रहे हो भक्ति मूवमेंट, अब आपको ये पता होना चाहिए कि भक्ति मूवमेंट के सेंटर कौन कौन से। भक्ति या निर्गुण जो बॉडीलेस गॉड को अज्यूम करते हैं, जैसे वाहे गुरु, ओके, गॉड, ईश्वर, अल्लाह, मतलब जो किसी ह्यूमन फॉर्म में हम गॉड की पूजा नहीं करते नहीं करते हैं, वो आपका निर्गुण होता है। लेकिन चैतन्य जो थे वो आपका लॉर्ड कृष्णा से रिलेटेड है। चैतन्य जो थे वो आपका किससे रिलेटेड है? लॉर्ड कृष्णा से रिलेटेड है। फिर आपका सिख गुरु, गुरु अर्जन देव से आप पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आपसे मराठा पर बेस्ड क्वेश्चन, तो मराठा और सिखिज्म ये अब आपको मॉडर्न History में और मेडिवल History में आपको पढ़ना ज़रूरी होगा क्योंकि उससे क्वेश्चन आएंगे। अब इसकी आप प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं? यूट्यूब पे तो मैं कराऊंगा ही, नो डाउट। अगर आप हमारे साथ लाइव बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो CAPF का लाइव बैच आपका 25 अप्रैल से हम लाइव पढ़ाना शुरू करेंगे। पेड बैच है ये, जिसमें एक टू वे कम्युनिकेशन होता है, प्रॉपर नोट्स बनाए जाते हैं, प्रॉपर समझाया जाता है, लेक्चर डिलीवरी होता है, और अगर आपकी कोई क्वेरी होती है तो उसको भी हम एट ए टाइम एंटरटेन करते हैं और आपको प्रॉपर गाइडेंस देते हैं। तो capital U one nine one discount code को यूज़ करके आप 77% में इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। 25 अप्रैल से शुरू हो रहा है। इसमें मैं आपको दो सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, History और पॉलिटी। ज्योग्राफी का जो सेक्शन है, करंट अफेयर का सेक्शन है, वो क्रिएटिव मैम मिलेंगी, उनका भी आप सेशन देखा करें। और आपको रीजनिंग भी इसमें आएगी, मैथमेटिक्स में भी आएगी। अभी 12 बजे आपकी साइंस की क्लास है तो साइंस की क्लास को ज़रूर अटेंड करेगा। It will be very helpful to all of you. Session को शेयर ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें। कल हम इंडियन पॉलिटी के 2021 के ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और परसों थर्ड थर्सडे से एक पूरे स्टडी प्लान को हम कैरी ऑन करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए सभी को मेरी तरफ से जय हिंद, जय Bharat, God bless you all, bye bye.